Welcome to Bhai Ki Padhai subscriber और जिन्होंने नहीं किया वो कर दो। कर दिया, चल पढ़ा।
अब आते हैं दूसरे पद पर। ये भी भगवान के ऊपर ही है, पर इसमें जात का जिक्र भी किया गया है। इस पद में हमें ये भी पता चलता है कि Raedas अछूत हैं, जो भगवान की डेमोक्रेटिक सोच की तारीफ करते हैं। भाई, मुझे डेमोक्रेसी से एक किस्सा याद आया। हमारे school में headboy के election होते हैं, तो तुम्हारा भाई भी election में खड़ा हो गया। फिर election कैंपेन हुई, सब बच्चों को ऑडिटोरियम में बिठा दिया गया। फिर जो जो election में खड़े हुए थे उनसे कहा गया, वोट मांगने के लिए अपनी एक स्पीच दो। तुम लोग तो जानते हो मैं कितना funny हूँ। मैंने अपनी स्पीच मोदी स्टाइल में दी। मित्रों, मुझे ये बताओ, हमें एचएम के खौफनाक साय से आज़ादी मिलनी चाहिए कि नहीं मिलनी चाहिए? दिन में दो ब्रेक होने चाहिए कि नहीं होने चाहिए? school सिर्फ पाँच घंटे का होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? ये सब सुनकर सारे बच्चे हूट करने लग गए। मुझे 400 में से ऑलमोस्ट 250 वोट मिल गए थे, मैं जीत गया था। और यार, हर जगह शरीफ बच्चे तो होते ही हैं, और उन्होंने जाकर मेरे खिलाफ आपत्तिजनक स्पीच के लिए कंप्लेन कर दी। फिर क्या था, एचएम तो एचएम ही होती है। मुझे headboy से हटा दिया गया और election दोबारा हुए, जिसमें मेरे को खड़ा होना अलाउड नहीं था। हाँ तो वापस, तो Raedas कहते हैं कि भगवान तुम्हारे अलावा मुझ पर कौन कृपा कर सकता है, जो गरीबों पर अपनी कृपा बरसाते हैं। इसी कारण भगवान को गरीब निवाजू कहा गया है। प्रभु दयालु हैं, जो अछूत पर भी राजाओं वाली छत्र छाया देते हैं। संसार में सब अछूत को गंदा मानते हैं, पर भगवान के लिए सब बराबर है। इसीलिए कहते हैं, जिसका कोई नहीं होता उसका ऊपर वाला होता है, पर एग्जाम के टाइम पर वो भी नहीं होता। Raedas बोलते हैं कि गोबिंदु यानी ईश्वर ने नामदेव, कबीर, त्रिलोचन और साधना जैसे लोगों को सम्मान दिया है। तो वह कहना चाहते हैं कि भगवान कुछ भी कर सकते हैं। एक छोटी चीज है जो बार-बार पूछी जाती है, भगवान को किन-किन नामों से पुकारा गया था? इससे पहले मैं आंसर बताऊं, पेन पेपर ले आओ। ले आए ना? तुम्हारी मर्जी है। तो आंसर है लाल, गरीब, निवाजू, गुसैया और गोबिंदु। इन नामों से पुकारा गया है। अब मुझे भी कोई पुकार रहा है तो मुझे जाना पड़ेगा। पर मेरी वीडियोस मॉरल के बिना अधूरी हैं, ये बात तो तुम्हें पता है। तो मेरी तरफ से यही मॉरल है, school election में लोकसभा election वाली ट्रिक्स ना अपनाएं, क्योंकि school का election कमीशन बहुत स्ट्रिक्ट होता है।